जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग।
भाई थोड़ा इधर हो जाओ।
दोस्तों आज हम हीरो के शोरूम में आए हैं। ये हमारे लोकल एरिया में पड़ता है जहाँ मैं रहता हूँ, मुजफ्फरनगर ज़िले में। और हम इसलिए आए हैं क्योंकि मेरे फ्रेंड हैं श्री जोशी, और इनकी जो वाइफ है उनको एक गिफ्ट दे रहे हैं।
हेलो फ्रेंड्स,
कौन सी स्कूटी? प्लेजर प्लस, जो अभी नया मॉडल आया है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ और एक छोटा सा आपको डिटेल दूंगा कि क्या क्या इस स्कूटी में नया है। बहुत ही बढ़िया स्कूटी हमें लगी है। उसके बाद मैं आपको प्रॉपर रिव्यू दूंगा। अभी मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल, और चलाकर देखेंगे, डिलीवरी लेंगे इसकी, उसके बाद मैं आपको प्रॉपर डिटेल दूंगा। तो आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको कर लें। और मैं आपको दिखाता हूँ अभी स्कूटी कौन सी है। दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ कि स्कूटी कौन सी है। और स्कूटी जैसा कि आप देख सकते हैं ये है बिल्कुल न्यू, जो अभी लॉन्च की है हीरो मोटोकॉर्प ने, हीरो की प्लेजर प्लस। मुझे ये ब्लू कलर ही पसंद आया। बेसिकली जो मेरे फ्रेंड है उनको भी यही पसंद आया क्योंकि उन्होंने अपनी वाइफ के लिए चाहिए। और जब मैंने फ़र्स्ट टाइम स्कूटी देखी तो मुझे बिल्कुल सही लगी, ख़ास तौर पे लेडीज़ और गर्ल्स के लिए। जैसा कि आप देख सकते हैं मुझे जो इसमें बहुत अच्छी चीज़ लगी है वो है यहाँ पे जो स्पेस दिया हुआ है, ये काफ़ी है, काफ़ी डीप स्पेस है और दोनों तरफ काफ़ी स्पेस दिया गया है। ये देख सकते हैं आप, देखिए काफ़ी पूरा हाथ जा रहा है पूरा, तो काफ़ी गहरा है और दोनों साइड दिया हुआ है। तो आप इसमें पर्स वगैरह रख सकते हैं, मोबाइल वगैरह रख सकते हैं, तो एक सुविधा है ये। और साथ ही साथ जो इसमें मीटर है वो सिंपल है, जैसा आप देख सकते हैं। डिज़ाइनिंग मुझे इसका काफ़ी अच्छा लगा, बहुत अच्छा तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन एक लाइट डिज़ाइनिंग स्कूटी है, एक लाइट स्कूटी है और मुझे अच्छी लगी। दोस्तों एक बात मैं आपको ये बता दूं, जो इसमें ये जो चार्जिंग पॉइंट दिया गया है ये भी बहुत सही दिया गया है, क्योंकि आप इसमें यहाँ पर डेटा केबल लगाकर मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं, USB cable लगा के। और मोबाइल को आप जो इसमें स्पेस दिया है, जो यहाँ पे एक छोटी सी एक बकेट टाइप स्पेस दिया है, वहाँ पे रख सकते हैं। सीट काफ़ी बड़ी है, स्पेस अंदर भी काफ़ी सही है, काफ़ी अच्छा स्पेस है। प्रॉपर मैं इस स्कूटी का रिव्यू दूंगा आपको बहुत जल्दी। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें लाइट भी दी गई है, ये भी एक प्लस पॉइंट है। और ये जो बटन है, जब आप सीट बंद करेंगे तो ऑटोमेटिकली लाइट बंद हो जाएगी। तो दोस्तों ये इसमें सब चीज़ें अच्छी हैं। एक फ्यूल जो आप फिल कराते हैं उसके लिए एक्सटर्नल कोई ऑप्शन नहीं दिया है, एक्सटर्नल फ्यूल फिलर नहीं दिया है इसमें। तो ये थोड़ा सा मुझे एक चीज़ थोड़ी नहीं लगी अच्छी, बाकी इसमें काफ़ी चीज़ें मुझे अच्छी लगी हैं।
कॉन्ग्रेचुलेशन श्रेय। रोड पर जब हमने इसको स्कूटी को चलाया तो काफ़ी सारे लोगों ने इस स्कूटी के बारे में पूछा और उनको काफ़ी पसंद आया इस स्कूटी का डिज़ाइन, और मुझे भी काफ़ी पसंद आया इस स्कूटी का डिज़ाइन। ख़ासतौर पे लाइट वेट है और जिन लेडीज़ को या जिन गर्ल्स को स्कूटी चाहिए, जो ख़रीदना चाहते हैं स्कूटी, वो एक बार इस स्कूटी को ट्राई ज़रूर करें। चलने बहुत लाइट है, बहुत हल्की फील होती है और स्पेशली क्योंकि गर्ल्स के लिए, लेडीज़ के लिए बना है ये स्कूटी, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। दोस्तों बहुत जल्दी मैं इसका फुल रिव्यू भी लेकर आने वाला हूं, तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी आप दबा दें।
आगे ले जा श्रेय, आगे ले जा, आगे ले जा, ले जा।
दोस्तों अगर मैं इस स्कूटी की राइडिंग क्वालिटी की बात करूं तो वो बहुत अच्छा लगा मुझे, और मैंने अभी इस स्कूटी को ज़्यादा तेज़ नहीं चलाया। उसकी वजह ये थी क्योंकि आज ही इसकी डिलीवरी हमने ली थी और जब कोई नया व्हीकल होता है तो उसको ज़्यादा तेज़ नहीं चलाना चाहिए, तो मैंने इसको 40 की स्पीड तक ही चलाया और जो हैंडलिंग है स्कूटर की मुझे काफ़ी अच्छी लगी। लाइट वेट की वजह से सिटी में बहुत अच्छे से चल रहा था स्कूटर। हाईवे पे अभी कितना अच्छा रहेगा, क्योंकि अभी मैंने इसको ज़्यादा तेज़ नहीं चला के देखा है, तो कितना इसका इंजन कितना अच्छा रिस्पॉन्स करेगा हाईवे पर, वो अभी मैं आपको नहीं बता सकता। लेकिन फ़िलहाल मुझे इसका इंजन काफ़ी बेहतर लगा, काफ़ी अच्छा लगा। तो ये मेरा riding experience था इस स्कूटी का, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया इस स्कूटी का। अब दोस्तों ये थी मेरी वीडियो जो मैंने आपके साथ शेयर की। मेरे फ्रेंड ने अपनी वाइफ के लिए ये स्कूटी ली थी और इसका मैं फुल रिव्यू आपको बहुत जल्दी ला कर दूंगा। उसमें मैं इस स्कूटी के बारे में सभी details आपको बताऊंगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको आप जल्द ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, टेक केयर।